आप देख रहे हैं मगरा नीवसादस्तान खबरे सबसितीज राजस्तान में कोरोणा से अब तक 168 लोगों की मौत तो मरीज़कों का अकड़ा पहुच्चा 7476 राजस्तान में कोरोणा पोजिटीव मरीजों की सरक्कार लगातार बढ़ रही है सरकार की सेगड़ों कुर्शिसों के पास भी यहाँ पर कोरोणा के मरीज़ हर लगातार रूज बढ़ रहे है चब इस मईज़कों का अकड़ा 7476 तक पहुच गया है राजस्तान में मगवाद दो फिर दो पज़े तक 169 पोजिटीग केस से तच हुए इसके बाद रास्तान में कोरोणा एक्टिव संक्यों की केस की संक्या भी 3138 हो गए वही कुल मरीज पॉजिज़ से नेगेटिव होई इनकी संक्या 4165 हो गई है वही रास्तान में समय कुल मरीजों का आकड़ा 7466 है कुल मोतों का संक्या भी यहां पर 168 हो गई है वही राजी केरिक जगाओ की बात करें तो मगवार कुटोफर दो बिज़े तक ज़मेर से दो केस आई थे बाड़मे से चार बरतपूर से दो पिलवारा से चार विकारेर से पाच से तुरकर से चार और धोलपूर से दो गंगानगर से एक ज़ेपूर से 21 ज़लावार से ज़लावार से बारा और जुन जुन से पाँच और जोदपूर से चार केस आई है वही नागोर से 7 केस और पोटा से 10 सामने है वही पाले से 10 बतावगर से 1 और रास राजस्तान में वापिस हमाले परवाश्यों की बड़ी सग्या को देखते हुए राजसरकार की सुवस्ते मंत्री ने परतेग्परवासी को चब्दा देन के लिए खुद को कारणटीन करना होगा वही सोजते मंतिने चितावरिट न देविकाय की परवश्यों की व्मसी एक चुनूती बेस्क करती है और सरकार ने इसलिए को आपकर्वकता की रूप में नेधहरित किया है उन्होंने काया कि सोच्टेव भाग कारंटीन सुविदाव को मजबूत करने पर त्यान केंद्रित कर रहा है राजी मंतिरी ने इस्टानी परतिन्जियों से आगरे कि वे अपने सभी चेतरों में ये सुनिशित करें कि उनकी सेतर में परियापत सुविदाए हो राजस्तान में अमजन कुबली बड़ी रहा तब साधी समारों के लिए अनुमति की जरूरत नहीं राजस्तान में परदेश की असोगेलों सरकाने लॉक्डाउन 4.0 में लगातार रियाती दे रही है सुवार को परदेश में पान तमागों अधी दिकानों को खोले कि अनुमति के बाद मंगरबार को विवास्तान के लिए भी रहात दी गई है अब विवास्तान के लिए अनुमति की जरूरत नहीं होगी सरकार ने अनुमति लेने पर की बावती खटा दी है विवास्तान के लिए पूर में सूचना देनी होगी लेकर इस पे 50 से जदा लोग सामिल नहीं हो सके कि रही सरकार ने विवास्तान के लिए अनुमति की लाने के समद्धी निश्तान किया है गरे विवा की गुरूप नो ने लोगडाउन चार की संसोतित का इडलाइन का यदिश चारी करते हैं कर्प्यू करते लाकों को छोड़ कर सबीस जोनों में यदिश लागू कोंगे वाई लोगडाउन की सुरुआत में विवास्वारो के लिए स्टेम सेमत लेने का प्रावधान किया गया था नभी अनुमती के बिना कोई विवास्वारो आजज़ित नहीं कर सकता था लेकिन अब सरकार ने चूट का दायरा बढ़ा दिया है आम लोगों को कटनाई को देखते हुए सरकार ने विवा की अच्छक लोगों को बड़ी रहात परदान की है गैलो सरकार का परियासे की लोकडाउन के अवदी के दोरान आम लोगों को किस तरह की परिशानी का सामना नहीं करना पड़े इसकी मज़ने देख सरकार ने तीरे देरे पाबंदियों को हटाना सुरू कर दिया है इस तारह को बड़ाने के बाद में वर और वदू पक्स को मिलाकर अधिक तंप 50 लोग ही विवा में सामिल हो सकेंगे इस तोरां सोसल डिस्टेंसिंग से कोई समझोता नहीं हो सकेगा पहले लोगडाउन में बेना सुचना के परसादी करने पर 50 लोगों से अधिक सामिल होने पर दजार का जुर्मना का परवादान क्याई गातरे कि सरकार ने अनुमती का परवादान हटा दिया है लेकिन 50 से अधिक लोगों के सामिल होने पर दजार कर जुर्मना का परवादान वैसा का पैसा यह थावत रहेगा वाई लोगडाउन के चलते राजे में काफी मांगली काय परवावित हुए है अक्षे तेत्या में अबूच सावा पर भी परदेश में बड़ी संक्या में साधी समारू कैंसल का दिये गए थे लोगडाउन 4.0 में चुट बिलने से दीवी पड़ी है पलाइन की रबतार रजस्तान में ठाई लाग सर्मिकों को मिला है रोजगार रजस्तान में सवा पांच लाग परवाशी आने के लिए रजस्तान तो करवाया लेकिन अभी तक लोटे नहीं है लोगडाउन 4.0 में उत्यों को चुट बिलने से पलाइन की रबतार दीवी हो गई है परदेश में 12 तसमलाओ 51 लाग परवाशों ने ऑनलाइन रजस्तान कर होने रजस्तान है लेकिन सरकार के आकड़ों के नुसार अभी तक 2,33,000 सर्मी किया है यानि रजस्तान के बाद लोगडाउन 4.0 में उत्यों को चुट बिलने के बाद पहले पलाइन की रबतार धीमी हो गई है सरकार का दवाए कि परदेश में सबसे पर्मुक उत्यों की 46 भिवाडी नेमाना में तरोनों में से 46 बड़े आकार के और 45 में से 37 मेगा उत्यों का अत्पातर शुरू हो गया है वे भिवाडी में बड़े ब्रांट्स और होन्डा कोर्स और होन्डा मोटर साइकल ग्लास नेमाता और सेंट गेबिट का जरिया और डाइकन अधी कंपनिय uję की कायों को काम का सुरूज हुआा इसे में सर्मिकों में बालाइन करने से अपना मनबदत लिया इसे में मैंना जा रहा है कि कई परबासी दास्ते में हैं वे कुछ लोग सामने होने का इंतसार कर रहे हैं LK 2 बिहार owned उडिसा जिसींट हज़िसर अर्याना मात्या पर... मिल रहा है लोगडाउन चार में 21 माई से 11 माई तब करें सीर है वाई सरकारी आकड़ों के नुसार इस दौरान करीब धाइल लाग मजदूरों को राजस्तान में रोजगार मिला है वरत्मान की प्रिश्टियों और संकट के दौर से गुजर रहे लागों की संक्या में परवा तक ऑनलाइन अभ्यान चलाया जाएगा इस समथ में आज अखील भारती कॉंग्रेस कमिटी के महा सच्चिव केसी वेड़ों गोफाल द्वारा आज समस्थ राज्यों के परदेश कॉंग्रेस अधेशों और कॉंग्रेस विदाइक दल्की नेताओं को विशी के मायदम से ब परवासी सर्मिकों और मजदूरों की पीड़ा को कम करने है तो अलेक उप्योंगी सुझाव दिये गए जहां गैदर सरकार ने जिनकों सीरे से निकाल दिया है वही परवासी सर्मिकों और किसानों और देनिक मजदूर काम करने वाले लगूद धुम्यों और गेर संगर्ट करवा कर आर्थिक संबल परतान करने में नरेगा मददगा साबिद हुई है उन्होंने कहा है कि राजस्तान में मन्रेगा के दहत नियोजन 40 लाग से अधिक लोगों की संक्या हो गए है जो गत्रस बर्स से सबसे जादा है सचिन पालेट ने कहा है कि कॉंग्रेस पार्टी किया है कि इसके लिए फेस्बुक ट्यूटर इस्टाग्राम यूट्यूब और अन्जी सूसल मेडियम मेडिया के माधियम से देश्वेपी ओनलाइन कैम्पियन में अन्यमारे रूप से प्रतिभागी बनकर उतर डायत्यों का निर्वान करें असान के सरिस्का बाग प्यार उतने ट्वीट करके कहा कि कोरोना वाईरस की चिंताओं की पीछ बागिन एक्ट बारा एस्टी ने अच्छी कवर दी है सरिस्का बाग प्यारने में 2020 में 20 बाग हो गये हैं उन्होंने कहा कि इनकी अच्छा राजी की इच्छा और राजी के जंगली जिंद्गियों को देख इस्कों लेकर केंदर सरकार लागातार इसरकार इसे चिंती थे वागों की घट्टी संक्या कि मदे लगाता होने सरकार से बाग बचाने की अपिल की है ध्याना वाई सरकार आग है वही देश में बागों की शंक्या को बढ़ाया जाए ऐसे में अलबर जिले की सरिस्का बाग अभ्यारन से आई ये दस्वीर का पिस्वीर की सुकत की बात है। भारत में गंबिर समिशा बने टीडी दल, MP और अलस्थान से 60, UP के तस्चिलों में अलट हुआ जारी। टीडी ओ के दल ने उत्तिर भारत की कई पडिसों में मुश्कीले बढ़ा धी है। में अलट जारी क्या गया है। पकिस्दान की तरब से आने बाले तीडी ओके दल इतना खतना था गिये। रास्ते की पसले सब्जीयों को पूरी तरह से चट कर रही है, पसलों और सब्जीयों की यह जिसतरे उनको भर means करे उनको बर्बाद कर रही ہے, उसे आने वाले समय में खादिया पूरती कि जन और क्रोड लोगों की ऐचिभिकापर संकर करा हो सकता है, राजस्तान मध्यप्रद टीडीयो का ये दल राजस्तान और मध्यापरदेश के कई जिलों में पसलो और सब्जों को नुक्सान पहुचा रहा है हाला के दिरों में की हमले कर्षी को इनके हमलों से कर्षी को काफी नुक्सान पहुंचा है मध्या परदेश के सिहोर जिले के बुद्धन एवं नसुल अगन्च कि किसान अपनी परसल नस्ट होने किसे काफी परिशान है यहां के किसान थाली पीट कर खितों से टीडिया को भगा रहे हुए टीडिया का ये तल आसपास की पीड़ों और जाडियों में बसेरा ना बनाए इसके लिए भी उन पर कितना सक छड़काव भी किया जा रहा है कर्षी पर कर्षी के भी कितना सकते कितना सकता है